Hello everyone and welcome back in your YouTube channel exam informer Nitesh. जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, इसके पहले मैंने आप सभी लोगों को प्रैक्टिस सेट वन कवर करवा दिया। बिहार सक्षमता परीक्षा का डेट भी बढ़ चुका है आप सभी लोगों का, और आज हम लोग कवर करने वाले हैं इसी सीरीज़ का प्रैक्टिस सेट नंबर टू, जिसमें हम लोग कवर करेंगे आगे के चालीस प्रश्न जो कि आप सभी लोगों के हिंदी के रहेंगे और आप सभी लोगों के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और आप सभी लोगों से निवेदन है कि आप सभी लोग ये सारे प्रश्न को याद कर लीजिए और पिछले वाला भी प्रैक्टिस सेट करना ना भूलिएगा। आज के इस प्रैक्टिस सेट का पहला प्रश्न है, प्रैक्टिस सेट नंबर टू का पहला प्रश्न है हिंदी का, निम्न निम्नलिखित में से कौन सी भाषा भारत की प्राचीन देश भाषा है? यानी कि भारत की जो है कि प्राचीन देश भाषा कौन सी है? तो मैं आपको बता दूं, भारत की जो प्राचीन देश भाषा थी वो संस्कृत थी। यहाँ तक हम लोगों ने पिछले सेट में कवर कर लिया था। आगे बढ़ते हैं, जो यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे ये सारे नए क्वेश्चन रहेंगे जो कि हम लोग सेट टू में कवर करेंगे। इसका पीडीएफ मैं आप सभी लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप में या फिर टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करवा दूंगा, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है वीडियो के। आप लोग वहां से जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा, पूरे पीडीएफ को और याद कर लीजिएगा। दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा की मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? यानी कि ये क्वेश्चन पूछ रहा है, दक्षिण भारत में हिंदी प्रचार सभा की मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? क्या मैसूर में है या फिर बंगलोर में है या फिर हैदराबाद में है या फिर चेन्नई में है? तो मैं आपको बता दूं, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चेन्नई में इसका मुख्यालय है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आप सभी लोगों का अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा की लिपि, हिंदी भाषा की लिपि में लिखी जाती है। हिंदी जो भाषा है किस भा किस लिपि में लिखी जाती है? तो मैं आपको बता दूं, जो हिंदी भाषा है वह जो है कि देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। किस लिपि में लिखी जाती है? तो देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा, निम्नलिखित में से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी जाती है? यानी कि इनमें से कौन सी भाषा देवनागरी लिपि में लिखी लिखी जाती है? पहले आपसे प्रश्न पूछा गया था हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है, तो भैया देवनागरी भाषा को हिंदी लिपि में लिखा जाता है। और फिर निम्नलिखित में से कौन सी भाषा जो है कि देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, ये था आप सभी लोगों का अगला प्रश्न, जो कि इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्टी थ्री का, वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मराठी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, उच्चारण में उच्चारण में वायुपेश की दृष्टि से व्यंजनों के कितने भेद होते हैं? यानी कि उच्चारण में वायुपेक्ष की दृष्टि से व्यंजन के कितने भेद होते हैं? आप सभी लोगों से इसके व्यंजन के भेद पूछे हैं तो मैं आपको बता दूं, इसके जो व्यंजन के जो भेद होते हैं वो होते हैं दो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, त ध्वनि का त ध्वनि का सही उच्चारण स्थान क्या है? यानी कि त ध्वनि का सही उच्चारण स्थान क्या है? तो मैं आपको बता दूं, जो इसका जो सही उच्चारण स्थान है वो है दंत। क्या है? दंत।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, व का उच्चारण स्थान क्या है? व व का उच्चारण स्थान क्या है? तो मैं आपको बता दूं, जो व का जो उच्चारण स्थान होता है वो होता है तदनोष्ट, तद दंतोष्ठ होता है। ठीक है, तो यहाँ पर मिस्टेक हो गया था, क्या क्यों मिस्टेक हो गया था, यानी कि व का उच्चारण स्थान क्या होता है? दंतोष्ठ होता है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आप सभी लोगों का राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, महेंद्र का संधि विच्छेद क्या होगा? महेंद्र, महेंद्र पूछा है आप सभी लोगों से, तो इसके बहुत सारे चार ऑप्शन अगर देखेंगे तो इसके जो ऑप्शन है जिसकी महो प्लस इंद्र है, महा प्लस इंद्र है, देखते हैं इसके चार ऑप्शन ऐसे ही बनेंगे। ठीक है, ये तो आप लोग कर लीजिएगा। संधि विच्छेद कैसे किया जाता है वो भी मैं आप सभी लोगों को बता दूंगा। संधि विच्छेद के एक दो क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, तो मैं आपको बता दूं, महेंद्र बोला है आपसे, महेंद्र, तो यह है महो प्लस इंद्र, महो प्लस इंद्र, ये तो हो नहीं रहा। एक है महे प्लस इंद्र, क्या है? महे प्लस इंद्र है, तो ये भी नहीं होगा। एक देखिए यहाँ पर है महा प्लस इंद्र, महा, महा प्लस इंद्र, तो इसका जो राइट आंसर है वही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, निम्न में से दंत्य ध्वनि कौन सी है? दंत्य ध्वनि आपसे पूछा है, तो मैं आपको बता दूं जो दंत्य ध्वनि होता है वो होता है त थ। ठीक है, क्या हो जाएगा? त और थ। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, निम्न में से, निम्न में से कंठय ध्वनि कौन सी है? कंठय ध्वनि, कंठय ध्वनि आपसे पूछा है, तो मैं आपको बता दूं जो कंठ से जो ध्वनि निकलती है, यानी कि कंठ से जब जो शब्द बोलने पर जो ध्वनि निकलती है उसे कंठय ध्वनि कहते हैं। और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ग और ध, यानी कि ग और ध, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है कि आप सभी लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, दक्षिणी भारत में, दक्षिणी भारत में हिंदी प्रचार सभा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित था? ये क्वेश्चन रिपीट किया गया है और जैसा कि आप सभी लोगों को याद होना चाहिए, मैंने आप सभी लोगों को थोड़ी देर पहले बताया था कि ये जो है कि चेन्नई में है। ठीक है, कहाँ पर है? चेन्नई में है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, हिंदी भाषा किस लिपि में लिखी जाती है? तो देखिए ये भी क्वेश्चन रिपीट किया है, टाइपराइटर ने क्या किया है यहाँ पर, क्वेश्चन रिपीट कर दिया है, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा देवनागरी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, आ, दो मिनट रुकिएगा, क्वेश्चन यहाँ से रिपीट है, नहीं, कितने भेद होते हैं, क्वेश्चन सारे रिपीट होते जा रहे हैं। त ध्वनि, व का उच्चारण, महेंद्र सिंह का, क्या बात है, क्या कर दिया है इन्होंने। हाँ, यहाँ से क्वेश्चन दूसरे हैं। ठीक है, वहाँ से आगे इंटरचेंज करना होगा क्योंकि टाइपराइटर ने क्वेश्चन को रिपीट कर दिया था। ठीक है, क वर्ण, क वर्ण किसके योग से बना है? क जो वर्ण है किसके योग से बना है, यह आपसे पूछा गया है। तो मैं आपको बता दूं जो क वर्ण है ये क, क प्लस अ से बना है। किससे बना है? क, लास्ट में अ आ रहा है आपको, कहाँ गया, लास्ट में अ आ रहा है बोलने पर, क क क र आ रहा है क्या नहीं, छ ज आ रहा है कि नहीं, तो क क और अ आ रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आप सभी लोगों का राइट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं आप सभी लोगों का। उष्म और संयुक्त किसके प्रकार है? उष्म और संयुक्त, उष्म और संयुक्त जो है कि, उष्म और संयुक्त जो है कि व्यंजन के प्रकार है। किसके प्रकार है? व्यंजन के। ठीक है, आगे बढ़ते अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का। स्पर्श व्यंजन कितने प्रकार के होते हैं? स्पर्श व्यंजन जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, ये आप सभी लोगों से पूछा है। तो मैं आपको बता दूं, स्पर्श व्यंजन जो ना ही 28 होते हैं ना ही 30 होते हैं, स्पर्श व्यंजन जो होते हैं वो 25 प्रकार के होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का। श, श कौन सा व्यंजन है? श, श जो है कि कौन सा व्यंजन है? तो मैं आपको बता दूं, श जो है कि उसमें व्यंजन है। कौन सा व्यंजन है? उसमें व्यंजन है। ठीक है, कौन सा व्यंजन है? उसमें व्यंजन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आप सभी लोगों का जो है कि सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का। त्र, त्र वर्ण किसके योग से बना है? वर्ण से त्र, जब हम लोग कोई भी वर्ड बोलते हैं तो देखिए, जब इसका जो राइट मतलब पहचानने का एक ही है, जब भी आप कोई भी शब्द बोलते हैं तो उसके लास्ट में भी उसका उच्चारण आता है, जो वर्ड आता है आपके कंठे से जो निकलता है, जैसे कि त र त्र, अगर इसको हम लोग तोड़ेंगे तो त र अ आप सभी लोगों को देखने को मिलेगा, त र अ त्र। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का। इनमें से किस, इनमें इनमें से किस शब्द में वर्ण संधि, वर्ण संबंधी अशुद्धि है, यानी कि इसमें से कौन सा गलती है, मतलब ये आपसे पूछा है नहीं, गलत वाला आप सब लोग अशुद्धि वाला पूछा है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जो देखने में जो दिख रहा है हमको, जो अनुकूल लिखा है, जो अनुकूल लिखा है वो यहाँ पर गलत लग रहा है और इसका जो राइट आंसर है वो भी अनुकूल ही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का। इनमें से किस शब्द में, इनमें से किस शब्द में वर्ण संबंधी अशुद्धि नहीं है? वर्ण संबंधी अशुद्धि नहीं है आपसे पूछा है, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर आप सभी लोगों को अधीन दिख रहा है। क्या दिख रहा है? अधीन, और यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का। इनमें से किस शब्द में, इनमें से किस शब्द में लिंग प्रत्यय संबंधी अशुद्धियां हैं, यानी कि लिंग प्रत्यय संबंधित जो अशुद्धियां हैं वो आप सभी लोगों को बताना है। तो देखिए एक ऑप्शन दिया हुआ है आप सभी लोगों को अनाथ, एक दिया है नागरिक, एक दिया है गोपी और एक दिया है नारी। नारी एक लिंग बता रहा है, ठीक है, पुरुष महिला जैसे बोलते वैसे नारी है, ठीक है। गायिका तो आपका होगा नहीं, अनाथ तो होगा नहीं, गोपी भी आपका नहीं होगा, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नारी जो है कि इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, इनमें से किस शब्द में, इनमें से किस शब्द में समास संबंधित अशुद्धियां हैं? समास संबंधित अशुद्धियां आपसे पूछा गया है, तो यहाँ पर आप सभी लोगों के चार ऑप्शन दिख रहे होंगे। एक है निषोध, एक है इकलौता, ठीक है, एक है आत्मपुरुष, ठीक है, और एक ऑप्शन दिया हुआ है आप सभी लोगों को एक तारा, एक तारा, एक तारा जो है कि इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंसठ का बी आप सभी लोगों का राइट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है, इनमें से इनमें से किस शब्द में हलंत संबंधित अशुद्धियाँ यानी कि हलंत संबंधी अशुद्धियाँ नहीं है, आप लोगों से ये पूछा गया है। हलंत विसर्ग आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आप सभी लोगों के चार ऑप्शन दिए गए हुए, एक है सचित, सतचित लिखा है, एक है भविष्यत लिखा है और एक श्रीमान्य लिखा है और एक यहाँ पर आप सभी लोगों को बुद्धिमान लिखा हुआ है और इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा बुद्धिमान। इसमें जो है कि हलंत संबंधित अशुद्धियाँ नहीं है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, इनमें से इनमें से किस शब्द में चंद्र बिंदु संबंधित अशुद्धियाँ है? चंद्र बिंदु चंद्र बिंदु संबंधित कौन सी इसमें अशुद्धि है, ये आप सभी लोगों से पूछा गया है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हुए हैं। ठीक है, एक है अंगार, अंग अंगना है, ठीक है, एक है अंगना, एक है दांत और एक है चाँद, ये तीनों सही है। एक लिखा हुआ है यहाँ पर आप सभी लोगों का पहुंच, पहुंच, ठीक है, यहाँ पर लिखा है पहुंच लिखा है, तो ये जो है कि इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, इनमें से इनमें से अल्प विराम कौन सा है? अल्प विराम पूछा है आप सभी लोगों से। वह रोज आता है, ठीक है, क्या बता रहा है? वह रोज आता है। यहाँ पर बोल रहा है यह एक हाथी है, किसी को बता रहा है, धीरे धीरे चलने को बता रहा है, गति पे बता रहा है, बट यहाँ पर क्या पूछा है आप सभी लोगों से? वह रोज आता है और राइट आंसर जो है कि आप सभी लोगों का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का। देखिए अब टाइपराइटर ने यहाँ पर तीन ऑप्शन भी नहीं दिए। अच्छा मैं पढ़ के बता दूंगा आप सभी लोगों को। अच्छा इस क्वेश्चन को हम लोग आगे ही बढ़ते हैं, डिस्पैच करते हैं कि इसके तीन ऑप्शन तो दिए ही नहीं है टाइपराइटर ने, क्या पता कैसे टाइपिंग करते हैं ये लोग। अच्छा, संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो आप सभी लोगों को पता, कॉमन क्वेश्चन डाल दिया यहाँ पर। संज्ञा के कितने भेद होते हैं, तो संज्ञा के जो भेद होते हैं ना ही आठ होते हैं, ना ही सात होते हैं, ना ही दस होते हैं। संज्ञा के जो भेद होते हैं वो होते हैं पाँच। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इकहत्तर नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन सा संज्ञा के भेद है? तो देखिए जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा और व्यक्तिवाचक संज्ञा, ये तीनों होते हैं। तो मेरा तो जो ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि इनमें से सभी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, इनमें से भाववाचक संज्ञा कौन सा है? भाव बताना है आप सभी लोगों को। देखिए यहाँ पर बता रहा है लंबाई, लंबाई ऑप्शन में है, उसके बाद घर है, ठीक है, लंबाई बताना है यानी कि उसके भाव बताना है कि उसकी लंबाई कितनी है। तो मैं आपको बता दूं इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लंबाई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का तिहत्तर नंबर, इनमें से कौन सी जातिवाचक संज्ञा से भाववाचक संज्ञा बनाया गया? यानी कि जातिवाचक से जाति का बोध हो रहा होगा, उसके बाद भाव का बोध होने लगेगा उस शब्द में, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक है बुढ़ापा, एक है सजावट, एक है कठोरता, एक है अपनापन। एक क्या है? अपनापन। बट इसका जो राइट आंसर है वो है बूढ़ा। बूढ़ा जाति बता रहा है कि वो आदमी है, बूढ़ापन, और उसके बाद बूढ़ा बुढ़ा हो गया है, यानी कि उसका भाव भी बता दिया है, यानी कि उसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, आगे बढ़ते अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, इनमें से कौन सी शब्द समूहवाचक संज्ञा, यानी कि समूहवाचक जिसमें समूह का बोध होता है उसे हम लोग समूहवाचक संज्ञा कहते हैं, और इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हैं सभा, मिठाई और सोना। सभा यानी कि सभा में बहुत सारे लोग बैठते हैं, सभा जो है कि इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न आप सब लोग, इनमें से इनमें से लिंग के भेद कौन सी है? लिंग के भेद पूछे हैं। इस प्रश्न में आपसे जो है कि लिंग के भेद पूछे थे, तो यहाँ पर आप सब लोग देख सकते हैं लिंग दिए हुए हैं, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है और नपुंसकलिंग है। तो ये चारों तीनों ही जो ऑप्शन है वो सही है, यानी कि जो राइट आंसर जाएगा इनमें से सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, खटमल शब्द, खटमल शब्द है, यानी कि खटमल शब्द का आपको जेंडर बताना है। खटमल शब्द स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, ठीक है। खटमल, खटमल जो है कि इस पुल्लिंग है, क्या है? पुल्लिंग है, क्या है? पुल्लिंग है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, इनमें से कौन सी शब्द पुल्लिंग है? देखिए, एक है गिलास और एक है अदालत, एक है गिलास और एक है आप सभी लोगों का अदालत। तो अदालत जो है कि पुल्लिंग शब्द नहीं है, ठीक है, जो गिलास है आप सभी लोगों का वो है पुल्लिंग शब्द। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आप सभी लोगों का अगला प्रश्न है अठहत्तर नंबर, पेंसिल शब्द है, यानी कि पेंसिल जो शब्द है इसका जेंडर कौन सा होता है? देखिए पेंसिल, पेंसिल, पेंसिल शब्द जो है आप सभी लोगों का ये स्त्रीलिंग शब्द है। ठीक है, आगे बढ़ते अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, इनमें से कौन सी शब्द स्त्रीलिंग है? तो पहला ऑप्शन है आप सभी लोगों का खट्टा, दूसरा है बड़ा, क्या ब नहीं सॉरी खट्टा, और एक है घड़ा, एक है खट्टा घड़ा, और एक ऑप्शन है ए और बी दोनों। तो मैं आपको बता दूं जो खट्टा शब्द है, जो खट्टा शब्द है वो है स्त्रीलिंग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का अस्सी नंबर, इनमें से कौन सी शब्द कर्म कारक है? कर्म कारक जिसमें कर्म का बोध होता है, कर्म कारक के बारे में पूछा आप सभी लोगों से, चार ऑप्शन दिए गए हैं, पेड़ से फल गिरा, लड़का पेड़ से गिरा, या फिर हरि मोहन को रुपए देता है, या फिर मैंने हरि को बुलाया। देखिए मैंने हरि को बुलाया, यानी कि मैंने जो है कि कोई काम किया और क्या किया, हरि को बुलाया। ठीक है, तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? सर्वनाम के अगर कोई आपसे भेद पूछे, ठीक है, सर्वनाम के जो भेद होते हैं वो ग्यारह भेद होते हैं। सर्वनाम के कितने भेद होते हैं? ग्यारह भेद होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ऐसे तो अस्सी क्वेश्चन का टारगेट था, बट बीच में बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे थे जो कि रिपीट कर दिए गए थे, इसके लिए हम लोग आठ दस क्वेश्चन आगे बढ़ जाते हैं। बाकी के हम लोग जो है कि कल जो नई प्रैक्टिस सेट आएगी, प्रैक्टिस सेट नंबर थ्री, उसमें हम लोग आगे के चालीस क्वेश्चन कवर करेंगे। अगला प्रश्न है आप सब लोगों का, धातु कितने भेद होते हैं? धातु के जो भेद होते हैं मैं आपको बता दूं वो होते हैं दो। धातु के कितने भेद होते हैं? दो भेद होते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है आप सभी लोगों का, श्याम सोता है यह कौन सी क्रिया है? श्याम सोता है, कोई बता रहा है आप सभी लोगों को श्याम क्या है? सो जाता है, ठीक है। तो ये हो जाएगा अक्रमक, अक्रमक क्रिया है। कौन सा क्रिया है? अक्रमक क्रिया है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। आज के इस प्रैक्टिस सेट नंबर टू में मैंने आप सभी लोगों को अराउंड चालीस क्वेश्चन करवा दिए हैं, जो कि आप सभी लोगों के परीक्षा के अकॉर्डिंगली बहुत महत्वपूर्ण सवाल थे और अराउंड आज की इसके सेट में हमने चालीस क्वेश्चन करे हैं। मैं आशा करता हूँ आप सभी लोगों को चालीस क्वेश्चन समझ में आया होगा, जो कि आप सभी लोगों को एग्जामिनेशन में भी ये क्वेश्चन आ सकते हैं। तो वैसे ही मैंने आप सभी लोगों के लिए सारे क्वेश्चन सेट किए थे। इसका पीडीएफ आप सभी लोगों को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, तो आप लोग जा कर के वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। मिलते हैं अगले प्रैक्टिस सेट में।